सूर्यदेव करेंगे कर्क राशि में प्रवेश, इन तीन राशि वालों के शुरू होंगे अच्छे दिन। वैदिक ज्योतिष के मुताबिक हर ग्रह एक निश्चित समय अंतराल पर राशि परिवर्तन करता है। साथ ही ये राशि परिवर्तन किसी के लिए सकारात्मक रहता है तो किसी के लिए नकारात्मक। आपको बता दें, सूर्यदेव 16 जुलाई को कर्क राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। ज्योतिष शास्त्र में सूर्य का संबंध पिता, प्रशासनिक पद, प्रतिष्ठा और समाज में मान सम्मान से होता है। इसलिए सूर्य ग्रह के राशि परिवर्तन का प्रभाव सभी राशियों पर देखने को मिलेगा। लेकिन तीन राशियां ऐसी हैं जिनको ये राशि परिवर्तन लाभकारी साबित हो सकता है। आइए जानते हैं ये तीन राशियां कौन सी हैं। सूर्य देव के गोचर से मिथुन राशि वाले लोगों के अच्छे दिन शुरू हो सकते हैं, क्योंकि सूर्य ग्रह आपकी गोचर कुंडली के दूसरे भाव में गोचर करेंगे, जिसे धन और वाणी का भाव कहा जाता है। इसलिए इस दौरान आपको आकस्मिक धन लाभ हो सकता है। साथ ही अगर आपका धन कहीं फंसा हुआ है तो वो इस समय आपको मिल सकता है। साथ ही इस दौरान आपकी आर्थिक स्थिति में भी सुधार होगा। वहीं इस समय आपको नई नौकरी का भी प्रस्ताव आ सकता है और नौकरी में स्थान के योग हैं। वहीं अगर आपका कारोबार सूर्यदेव और बुध ग्रह से जुड़ा हुआ है तो आपको इस दौरान अच्छा धन लाभ हो सकता है। वहीं इस दौरान कारोबार में नए ऑर्डर प्राप्त हो सकते हैं और किसी बड़ी महत्वपूर्ण डील में अच्छा धन लाभ हो सकता है। वहीं इस दौरान आप लोग एक माणिक्य या पन्ना रत्न धारण कर सकते हैं, जो आपके लिए लकी स्टोन साबित हो सकता है। कन्या राशि की गोचर कुंडली से सूर्यदेव का गोचर ग्यारहवें भाव में होगा, जिसे इनकम और लाभ का स्थान कहते हैं। इसलिए इस समय आपकी इनकम में अच्छी ग्रोथ हो सकती है। साथ ही आय के नए नए माध्यम भी बनेंगे। व्यापार में आकस्मिक धन लाभ भी हो सकता है। इस दौरान आप किसी प्रॉपर्टी में निवेश भी कर सकते हैं और ऐसा करना आपके लिए लाभप्रद साबित हो सकता है। वहीं जो लोग प्रॉपर्टी डीलिंग और रियल एस्टेट से संबंधित कारोबार करते हैं, उनके लिए ये समय शानदार रह सकता है। साथ ही इस समय आपको एक नए व्यवसायिक संबंध भी बनते दिखाई दे रहे हैं, जो आपको भविष्य में फायदेमंद सिद्ध हो सकते हैं। साथ ही कन्या राशि पर बुधदेव का आधिपत्य है और सूर्यदेव और बुध ग्रह में मित्रता का भाव विद्यमान है, इसलिए आप लोगों को सूर्यदेव का गोचर शुभ फलदायी साबित हो सकता है। आप लोग इस दौरान एक पन्ना धारण कर सकते हैं, जिससे आपको लकी स्टोन साबित हो सकता है। और अब बात करेंगे तुला राशि वालों की। सूर्यदेव के गोचर करते ही आपकी जिंदगी में कई अहम बदलाव हो सकते हैं, क्योंकि सूर्यदेव आपकी राशि से दशम स्थान में संचरण करने जा रहे हैं, जिसे कर्म क्षेत्र और जॉब का स्थान कहते हैं। इसलिए इस समय आपको नई जॉब का प्रपोजल आ सकता है। साथ ही अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आपकी पदोन्नति हो सकती है। इस दौरान आपकी ऑफिस में वाहवाही हो सकती है। वहीं कार्यक्षेत्र में सीनियर्स आपको सहयोग देंगे।
वहीं व्यापार में भी इस दौरान अच्छा धन लाभ हो सकता है। समाज में आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी हो सकती है। वहीं जो लोग मीडिया, फिल्म लाइन, बैंकिंग और फैशन डिजाइनिंग के क्षेत्र में कार्यरत हैं, उनके लिए यह समय लाभप्रद रहने वाला है। आप लोग एक ओपल या माणिक्य धारण कर सकते हैं, जो आपके लिए भाग्य रत्न साबित हो सकता है। धर्म कथाएं यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर करें।